आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो Solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello students, question में में दिया गया है Find the reminder is When x raise to power 51 is divided by x square minus का 3x plus का 2 तो students इसे हम solve करते हैं हम मानते हैं कि हमारा पहला वाला जो हमें polynomial दे रखा वो दे रखा है Px जो कितना है x raise to power 51 और दूसरा वाला जो polynomial है वो क्या है वो मेरा Gx कितना x square minus का 3x plus का 2 Students हम जानते हैं Remanded theorem क्या होती है जो polynomial के division से related है Remanded theorem इस theorem के अंदर क्या होता है If polynomial Px is divided by other polynomial Gx then reminder इस also है other polynomial which is Rx तो मैं इसको कैसे ले सकता हूँ Px equals to Gx multiply by 2x plus का Rx तो इदर मेरा Qx क्या हो जाएगा यह मेरा quotient को represent करने वाली polynomial हो गई कि कितनी बार यह divide हुआ है तो मैं x की पावर 51 को क्या लिख सकता हूँ x square minus का 3x plus का 2 तो कि मैं इसे divide कर रहा हूँ तो मेरे Qs की polynomial आएगी और मेरा कुछ ना कुछ reminder आएगा अब एक चीज़ अगर किसी भी quadratic equation से किसी भी polynomial को हम divide करते है मलब किसी भी polynomial में quadratic equation को divide करे जैसे कि मैं x cube में कर रहा हूँ किसी x square का तो मेरा linear equation बसता है राइट क्योंकि अगर linear से जादा बच जाएगा तो वो अगें डिवाइड हो जाएगा तो मेरा linear equation को मैं कैसे represent करता हूँ ax plus का b तो महला quadratic equation से divide कर रहा हूँ तो मेरा यह reminder बचेगा अब मैं इसको क्या करता हूँ x raise to power 51 और इसके मैं क्या करता हूँ तो factors करने के लिए हम क्या करेंगे कि इसका जो इसका जो हम देखेंगे कि इसका x square का जो coefficient है वो a equals to 1 है और constant term मेरा कितना है c equals to 2 quadratic equation का और मेरा जो x का coefficient है minus 3 मैं क्या करता हूँ factorization method का use कर रहा हूँ a और c की multiply करता हूँ तो यह आजाएगा 2 और a और c को मैं कुछ इस तरह से break करूँगा कि उन दोनों का multiplication तो क्या है plus का 2 और जो उसका जो sum आए वो आए b का value मतलब जितना minus का 3 right तो मैं इसको break करता हूँ तो यह मेरा हो जाएगा x square मुझे किस में पर रिक करना है minus का 2x में और x में तो यह हो जाएगा plus का 2 into qx plus का ax plus का b right इसको मैं further solve करता हूँ तो यह हो जाएगा x की power 51 equals to x मेरा common x minus का 2 minus का 1 common x minus का 2 यह पूरा का पूरा curly bracket में यह qx plus का ax plus का b right फिर मेरा आगे इन में लिखूँँगा x की power 51 equals to x minus 2 common x minus 1 इस तरह से इसके factors में औरको मिल गए और यह qx मतला quotient वाला polynomial और ax plus का b reminder वाला polynomial मतलब linear polynomial अब students यह जो है यह जिससे मैंने divide किया इसका एक root क्या होगा क्या होगा जो इसको 0 कर देगा वो क्या होगा 1 होगा x equals to 1 पे 0 हो जाएगा यह particular और यह x equals to 2 पे भी क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो इसका मतलब अगर मैं मानूं की x equal to 1 and x equal to 2 किसके roots हो गए roots of इसके x square minus का 3x plus का 2 equals to 0 के क्या हो गए roots हो गए और यह मेरी का quadratic polynomial है जिससे हम divide कर रहे हैं आगे मैं देखता हूँ की मैं क्या करता हूँ इस वाली equation के अंदर x equal to 1 put करता हूँ तो मेरा हो जाएगा क्या x equal to 1 put करूँगा तो 1 की power 51 equals to यह वाला पूरा term 0 हो जाएगा 0 plus a plus का भी इसका मतलब मेरी a plus का भी क्या आगया a plus का भी आगया मेरा 1 इसको मैं देता हूँ equation number 1 और again मैं second case में क्या कर रहा हूँ इस वाली equation के अंदर इस वाली equation के अंदर क्या put कर रहा हूँ x equal to 2 तो मैं put करूँगा तो यह हो जाएगा 2 raise to power 51 और again यह 0 और यह 2 a plus का b तो यह हो जाएगा क्या 2 a plus का b equals to 2 की power 51 यह equation number 2 हम मैं क्या करता हूँ की equation number 1 को यहा लिख लेता हूँ a plus का b equals to 1 अब मैं क्या करता हूँ दौनों का difference करता हूँ तो यह हो जाएगा a और यह हो जाएगा 2 raise to power 51 माइनस का 1 तो students मेरी a की value का आई 2 raise to 2 की power 51 माइनस का 1 हम मैं क्या करता हूँ कि a की value equation number 1 में put करता हूँ तो मैं लिखता हूँ put value of a in equation number 1 तो इसमें put करता हूँ तो क्या हो जाएगा यह a मतलब 2 की power 51 माइनस का 1 फ्लस का b b की value में find करनी है equals to 1 तो students में b की value find करूँगा मैं क्या करूँगा कि 1 को एदर transfer कर दूँगा तो इसकी जो sign हो जाएगा positive हो जाएगा तो मेरा क्या बचेगा है 2 की power 51 फ्लस का b equals to क्या हो जाएगा 2 और b equals to हो जाएगा 2 minus 2 की power 51 राइट और ये क्या आजाएगे मेरी a और b की value मेरी a की value की आईती 2 की power 51 माइनस का 1 तो मेर से पूछाता कि reminder क्या होगा यदि मैं divide करूँगा वो क्या है ax प्लस का b a क्या है मेरा 2 की power 51 माइनस का 1 multiply by x प्लस का b मेरा कितना है 2 माइनस 2 की power 51 राइट तो इस तरह से मेरा जो required reminder आया वो क्या है मैं इसको एक बार rewrite कर देता हूँ 2 की power 51 माइनस का 1 into x प्लस 2 माइनस 2 की power 51 और यही मेरा फाइनल आंसर हो जायागा reminder का थेंक यू क्लासिक स्टुएल से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubt net आ या whatsapp कीचे अपने doubts 8400 400 चार्स उपर